नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे केमिकल सेक्टर के एक multibagger stocks Black Rose Industry Limited के बारे में। और बहुत से लोगों का क्वेश्चन है कि सर, जिस प्रकार से आज Black Rose Industry Limited के शेयर्स में गिरावट देखने को मिली है, तो क्या इसका share price एक सौ सत्तर रुपये के पास जाएगा या हम क्या करें इस स्टॉक्स में? क्योंकि आज जिस तरह से गिरावट हुई, सभी लोग घबरा चुके हैं और सभी लोग जो है हताश हैं, जिन लोगों ने भी ब्लैक लो-, Black Rose Industry Limited में अपने पैसे को निवेश किया है। तो दोस्तों, स्टॉक मार्केट में अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं, लेकिन पूरी सच्चाई जाने बगैर यदि आप ऐसे ही गिरावट से भाग जाएंगे तो फिर जिस उद्देश्य के साथ आप स्टॉक मार्केट में आपने कदम रखा है पैसा कमाने के लिए, तो, तो फिर आप कहीं का नहीं रहेंगे। क्योंकि कोई भी बड़ा शेयर क्यों ना हो, कभी ना कभी ज़रूर गिरता है, किसी न किसी रीजन्स के कारण गिरता है। और हमारे देश के जो रिटेल निवेशक हैं, मैं बार-बार मोटिवेट करता हूं, बार-बार उनका उत्साह बढ़ाने की कोशिश करता हूं, लेकिन जब वो गिरावट होती है तो वो पैनिक करके भाग जाते हैं और उनका जो फेस, जो चेहरे का एक्सप्रेशन होता है, बिल्कुल ऐसे ही होता है। और वो सोचते हैं कि मार्केट ख़त्म, टाटा बाय बाय, बेच के भाग जाने में ही भलाई है। पूरी सच्चाई जाने बगैर यदि आप ऐसी गलती बार-बार करेंगे तो हमेशा आप लॉस में करेंगे और बड़ा प्लेयर्स हमेशा प्रॉफिट उठाएगा। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। Black Rose Industry Limited chemical का एक ब्लैक हॉर्स है, काला घोड़ा है। पाँच सालों के अंदर अंदर सात सौ तिरसठ परसेंट का शानदार रिटर्न बना के दिया है। इस बात को आपको नहीं भूलनी चाहिए। वही मैक्सिमम रिटर्न को देखेंगे, ऑल टाइम रिटर्न को देखेंगे तो चौबीस हज़ार तीन सौ दस परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक्स ने बना कर दिया है। केमिकल सेक्टर की एक छोटी कंपनी और इतना बड़ा रिटर्न आप सोच सकते हैं। और आज की जो गिरावट हुई है उसके बारे में भी हम एनालिसिस करेंगे कि वो क्यों हुई है और क्या अभी इस केमिकल सेक्टर में रहना ठीक है या नहीं। वीडियो देखने के बाद दोस्तों आप खुद यकीन करेंगे कि केमिकल सेक्टर की इस छोटी कंपनी में आपको निवेश करना चाहिए या नहीं, या जो लोग निवेश करके बैठे हैं वो वीडियो देखने के बाद वो खुद डिसाइड करेंगे कि उनको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, ऐसे ही यदि आप चाहते हैं कि स्टॉक मार्केट में आपको मल्टी बैगर शेयर्स मिल जाए, जिससे आपका भी पोर्टफोलियो हरा भरा हो, आपका भी पैसा दस से बीस गुना हो, तो दोस्तों मैंने रिटेल निवेशकों के लिए खासकर एक टॉप फिफ्टी मल्टी बैगर स्टॉक की लिस्ट तैयार की है। एक पीडीएफ फाइल बनाया है जिसमें अलग-अलग सेक्टर से pharma, chemical, bank, NBFC, IT, metal, इन सबसे जो है चूज करके मैंने एक 50 मल्टी बैगर शेयर्स के लिस्ट तैयार की है। यदि आपको ये 50 मल्टी बैगर शेयर्स की लिस्ट चाहिए तो जो नंबर्स आपको दिख रहा है इस पर हाई 50 मल्टी बैगर टाइप करके सेंड कीजिए, आपको जो है 50 मल्टी बैगर शेयर्स की लिस्ट व्हाट्सअप के थ्रू मिल जाएगी। आप सीधे पॉइंट पर आते हैं और इस कंपनी के बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं कि कंपनी का बिजनेस क्या है, क्योंकि विदाउट बिजनेस जाने यदि आप किसी भी कंपनी में निवेश करते हैं तो हमेशा आप अंधेरे में रहेंगे और आपकी जो क्लियरिटी है, जो आपका फोकस है, वो कभी पूरा नहीं हो पाएगा। तो ब्लैक रोज इंडस्ट्री लिमिटेड एक केमिकल की कंपनी है, स्पेशलिटी केमिकल्स जो होते हैं वो बनाती है। लेकिन इसके अलावा केमिकल्स के जो अलग-अलग वेरिएंट्स होते हैं उसको एक कंपनी बनाती है। जैसे कि रबर केमिकल, रबर केमिकल्स का यूज़ तो जानते ही होंगे कि कहाँ कहाँ हो रहा है। रबर केमिकल्स का यूज प्लास्टिक्स में, में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है और रबर का यूज़ कहाँ नहीं किया जाता है ये तो आप पता ही होगा आपको। इसके अलावा थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमर, थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमर एक केमिकल का वेरिएंट है और इसका यूज जो है वेदर में, मौसम में, अलग-अलग जो है सेक्टर में, इंडस्ट्रीज में जो है इस प्रकार के केमिकल्स का यूज किया जाता है। इसके अलावा Black Rose industry limited epoxy hardener वाले केमिकल्स को मैन्युफैक्चर करती है और उसको जो है सेल आउट करती है। तो केमिकल सेक्टर की ये कंपनी केवल स्पेशलिटी केमिकल नहीं बनाती है, केमिकल के जो अलग-अलग वेरिएंट होते हैं उनको बनाती है। जैसे कि परफॉर्मेंस केमिकल, परफॉर्मेंस केमिकल का यूज पॉलीमर में यूज किया जाता है, rubber chemical, polymer chemical, speciality chemical, ये सभी जितने भी केमिकल्स के वेरिएंट हैं, अगर मार्केट के सेंटिमेंट्स को आप देखें तो आने वाले टाइम में इनकी और भी ज़्यादा डिमांड होने वाली है, क्योंकि स्टॉक मार्केट का इतिहास बताता है कि अब तक जिस सेक्टर ने सबसे ज़्यादा रिटर्न बनाकर दिया है वो है दोस्तों केमिकल सेक्टर। चाहे केमिकल सेक्टर का कोई पेनी स्टॉक हो, ब्लू चिप स्टॉक हो, मिड कैप का स्टॉक हो या स्मॉल माइक्रो कैप का स्टॉक हो, सभी के सभी केमिकल्स स्टॉक इस समय स्टॉक मार्केट में धमाका मचा कर रखे हुए हैं। तो जब भी कोई केमिकल्स स्टॉक्स मुझे मिलता है, मैं कोशिश करता हूं कि उस पर वीडियो बनाकर आपके सामने प्रेजेंट करूं। तो ब्लैक रोज इंडस्ट्री लिमिटेड का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है और मार्केट में आगे भी डिमांड रहेगी। लेकिन दोस्तों एक बार इसके बैलेंस शीट को देखेंगे तो जो आज की जो गिरावट आपको सता रही है, डरा रही है, ये आपके दिल से दूर हो जाएगी। मेरा वादा है दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। सबसे पहले इस कंपनी का मार्केट कैपिटल देखें तो मात्र 971 करोड़ की कंपनी, बेहद risky company, high risky company है। क्यों? क्योंकि इसका मार्केट कैपिटल 1000 करोड़ रुपए से कम है। तो आप सोच सकते हैं कि 1000 करोड़ से नीचे की कंपनी इतना खतरनाक रिटर्न दे सकती है, आप सोच भी नहीं सकते हैं। फेस वैल्यू इस कंपनी की देखेंगे तो एक रुपये, रिटर्न ऑन इक्विटी 39.80%, छोटी कंपनी है लेकिन डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है, 0.24% का इसका डिविडेंड यील्ड है। और जो जून क्वार्टर का रिजल्ट आज डिक्लेयर हुआ है, इसी के कारण जो है इसके स्टॉक प्राइस में गिरावट देखने को मिली है।
ईयर ऑन ईयर सेल्स में जो है इंक्रीमेंट देखने को मिली है, लेकिन यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर सेल्स में गिरावट देखने को मिली है। और जहाँ पिछले जून में सात करोड़ कुछ लाख के करीब में जो है कंपनी को प्रॉफिट हुआ था, वहीं अब प्रॉफिट जो है घटकर चार करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए हो चुका है। तो प्रॉफिट में तकरीबन 45 परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर। इसी के कारण जो है स्टॉक मार्केट में आज जो है Black Rose Industry लिमिटेड के शेयर में आपको तबाही देखने को मिली। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक अच्छा प्लेयर्स है क्रिकेट टीम में और वो एक बार क्लीन बोल्ड हो गया, जीरो हो पर आउट हो गया तो अगली बार उसको टीम से निकाल दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता है। सब हमेशा जो है क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे नहीं आते हैं, एक आध रिजल्ट अगर ख़राब आ जाते हैं तो आपको चिंता करने की बात नहीं है। आप इसके, आप इन्वेस्टर हैं, लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं, तो आपको जो है लॉन्ग टर्म का सोचना चाहिए। आप इसके लॉन्ग टर्म का डेटा चेक कीजिए, पहले तीन सौ तिहत्तर करोड़ का सेल, फिर तीन सौ अस्सी करोड़ का सेल, फिर चार सौ अट्ठासी करोड़ का सेल्स और अभी करंट ईयर में पाँच सौ नौ करोड़ का sales Black Rose Industry Limited ने जनरेट किया है। उसी के अनुसार नेट प्रॉफिट देखें तो दो हज़ार बीस में इक्कीस करोड़ का नेट प्रॉफिट, दो हज़ार इक्कीस में सत्ताईस करोड़ का, दो हज़ार बाईस में बत्तीस करोड़ का और अभी करंट ईयर में उनतीस करोड़ के नेट प्रॉफिट में एक कंपनी रन कर रही है। तो आप सोच लीजिए कि एक कंपनी शॉर्ट टर्म में आपको थोड़ा दुखी कर सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में अल्टीमेट आपका पैसा बड़ा बनेगा। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ को चेक करेंगे तो टेन ईयर में एटीन परसेंट के सी ए जी आर के साथ इसका सेल्स प्राइस बढ़ रहा है, लेकिन वही कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ रेट को चेक करेंगे टेन ईयर का तो सिक्सटी सेवन परसेंट के सी ए जी आर के साथ पिछले दस सालों से ये कंपनी प्रॉफिट में जा रही है। और यही कारण है कि इस कंपनी का स्टॉक प्राइस सी ए जी आर फोर्टी वन परसेंट के सी ए जी आर के साथ इस कंपनी का share price भाग रहा है। फाइव ईयर का चेक करेंगे तो फिफ्टी थ्री परसेंट और थ्री ईयर का चेक करेंगे तो फिफ्टी परसेंट के सी ए जी आर के साथ इस कंपनी का शेयर प्राइस मार्केट में तबाही मचा रहा है, धूम मचा रहा है। रिजर्व प्राइस की बात करें तो कंपनी का रिजर्व प्राइस थोड़ा सा डाउन हुआ है, पहले अट्ठासी करोड़ था लेकिन अब मात्र बासठ करोड़ है, लेकिन डेप्थ में थोड़ी सी इंक्रीमेंट देखने को मिली है बीस करोड़ की। लेकिन दोस्तों अब आप सोचिए कि इतने अच्छे stocks में आप बेचेंगे? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल नहीं। अगर मुझसे पूछिए तो मैं और ख़रीदूंगा, यदि और गिरावट होती है इसमें फर्दर तो मैं इसमें और भी ज़्यादा क्वांटिटी ऐड करूंगा, क्योंकि केमिकल सेक्टर का एक Multibagger share है दोस्तों। और अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो सेवेंटी फाइव परसेंट का स्टेक्स इसके प्रमोटर्स के पास है। अब कुछ लोग बोलेंगे चार्ट को देखेंगे तो दोस्तों आप खुद देखिए चार्ट को, जब बिल्कुल, जब मार्केट ओपन हुआ तो गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, एक सौ अस्सी के नीचे इसका share price चला गया था, लेकिन लास्ट टाइम में रिकवर हुआ और एक सौ नब्बे रुपये पचास पैसे पे इसने अपनी क्लोजिंग दी है। तो दो सौ के ऊपर से डायरेक्ट इतने नीचे आया तो इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं कि 170 पे जाएगा। अगर 150 पे जाएगा तो भी आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस अच्छा है। एक क्वार्टर रिजल्ट होने से, ख़राब होने से कंपनी बर्बाद नहीं होती है दोस्तों। ये जो प्रॉब्लम है ये थोड़े समय के लिए है, बाद में जो है आपको अच्छा रिटर्न देगी। तो स्टॉक मार्केट में यदि आपको काम करना है दोस्तों और स्टॉक मार्केट से खूब सारा पैसा कमाना है तो अप्स एंड डाउन्स को झेलने की आदत आप अभी से डाल लीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए। नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, शुभ रात्रि।